Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज की वीडियो में मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। सो, अगर आप वाकई अंग्रेजी बोलना चाहते हैं तो ये क्लास तो आप बिल्कुल मिस नहीं कर सकते, क्योंकि अंग्रेजी बोलने का जो सफ़र है, यकीन मानिए इस क्लास के बाद 50% कंप्लीट हो जाएगा आपका। जी हाँ, अरे मैं क्या बोल रही हूँ, बिल्कुल वही बोल रही हूँ, आपने सही सुना। 50% तक का जो आपका सफ़र है वो आज के आज ही आप तय कर लेंगे इस क्लास के बाद। जी हाँ, कैसे? तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ऑल 11 स्ट्रक्चर्स। जी हाँ, मैं आपको आज ऐसे 11 स्ट्रक्चर्स बताऊंगी जिसके बेसिस पे आप मान के चलिए आपने आज अनुवाद करना सीख लिया, आज आपने अनुवाद करके अंग्रेजी बोलना भी सीख लिया, क्योंकि क्या, क्या मैंने क्या बताया कि 50% सफर तो आज ही तय हो जाएगा। तो चलिए बिल्कुल मिस नहीं कर सकते आप इसको, बने रहिएगा वीडियो के एंड तक और मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि मैम मैंने 11 के 11 स्ट्रक्चर्स बिल्कुल रट लिए हैं। ये सारे 11 स्ट्रक्चर्स आप जब रट लेते हैं, समझ लेते हैं, सीख लेते हैं तो अंग्रेजी बोलना बहुत बहुत आसान हो जाता है। आज के आज आप अंग्रेजी बोलना शुरू कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई ऐसी नई इंपॉर्टेंट वाली क्लास आए सबसे पहले आपको पता चल जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास और इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। तो सबसे पहला हम लोग जानेंगे पहला स्ट्रक्चर। जी हाँ, पहला जो स्ट्रक्चर है वो हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं। तो पहले स्ट्रक्चर का नाम है सिंपल प्रेजेंट। क्या नाम है पहले स्ट्रक्चर का? पहले स्ट्रक्चर का नाम है सिंपल प्रेजेंट। तो भाई करना क्या है इसमें? तो सिंपल प्रेजेंट का चलिए एक वाक्य ले लेते हैं और उसके पहले मैं ये बता दूं कि आज हम लोग कंपैरेटिव स्टडी करने वाले हैं, यानी कि तुलनात्मक अध्ययन। घबराइए मत, बड़ा ही आसान है, मैं बताऊंगी, बिल्कुल आसान हो जाएगा और आपको बहुत अच्छे से स्ट्रक्चर समझने में समझ में आने वाले हैं और अनुवाद तो देखिएगा आज के बाद आप कितनी आसानी से करने लगेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया, सबसे पहला जो स्ट्रक्चर है उसका नाम क्या है? उसका नाम है सिंपल प्रेजेंट। क्या नाम है? Simple present. तो चलिए सिंपल प्रेजेंट का एक वाक्य हम लोग एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं, उसका स्ट्रक्चर जानेंगे, उसका अनुवाद करेंगे। वाक्य है मैं जाता हूं। वाक्य क्या है? मैं जाता हूं। अब इस वाक्य को अगर आपको अनुवाद करने के लिए कहा जाए तो आप क्या करेंगे, उसको हिंदी से अंग्रेजी में ट्रांसलेट करेंगे, है ना, अनुवाद करेंगे उसका। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर आप अनुवाद करेंगे कैसे। जी हाँ, तो इसके लिए एक स्ट्रक्चर है जो है ये सब्जेक्ट प्लस वर्ब वन। क्या है?
सब्जेक्ट प्लस वर्ब वन। तब यहाँ पे समझ लीजिए वर्ब वन का मतलब क्या होता है। मूलतः वर्ब के चार प्रकार होते हैं, चार जो हैं इसके डिफरेंस होते हैं, चार टाइप के होते हैं, V one, V two, V three और वी फोर, यानी कि verb one, verb two, verb three, verb four. Example के तौर पे देख लीजिए, अगर मैं गो का एग्जाम्पल लूं तो गो, वेंट, गॉन और गोइंग। जी हाँ, ये चार हो गए। मतलब गो क्या है, वी वन है, वेंट क्या है, वी टू है, गॉन क्या है, वी थ्री है और गोइंग क्या है, वी फोर है। तो जब भी मैं आगे क्लास में आपको वी वन, वी टू या वी थ्री बोल रही हूँ, मतलब मैं वर्ब का पहला रूप, दूसरा रूप और तीसरे रूप के बारे में बात कर रही हूँ। यहाँ तक क्लियर है आपको? तो चलिए वाक्य एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैं जाता हूँ, Structure क्या है? सब्जेक्ट प्लस वी वन। तो ये सब्जेक्ट क्या है? ये सब्जेक्ट तो नहीं समझ आया ना, समझिए। मैं जाता हूं, जब भी वाक्य में आपको सब्जेक्ट देखना हो, किसके बारे में बात हो रही है? आपके बारे में बात हो रही है। मैं जाता हूं, मेरे बारे में बात हो रही है, है ना? तो सब्जेक्ट कौन है? मैं। सब्जेक्ट मैं, मैं जाता हूं, मैं हूं सब्जेक्ट। क्लियर? तो आ, मैं का मतलब क्या हो जाता है? आई। और वी वन यानी कि गो, आई गो, मैं जाता हूं, आई गो। अब आप कहेंगे मैम इतने छोटे छोटे सेंटेंसेस थोड़ी होते हैं, बड़े सेंटेंसेस भी तो होते हैं। तो चलिए भाई, इंतजार किस बात की है, बड़े सेंटेंसेस को भी अनुवाद करते हैं Structure समझने के साथ। तो जब भी आपके पास बड़े आपको मिल जाए वाक्य, जैसे मैं स्कूल जाता हूं, मैं स्कूल जाता हूं, तो इसका Structure क्या हो जाएगा? Structure हो जाएगा सब्जेक्ट प्लस वी वन यानी कि वर्ब वन और उसके बाद ऑब्जेक्ट। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है? तो सब्जेक्ट और वर्ब के अलावा जो भी है उस वाक्य में वो सब क्या है? ऑब्जेक्ट है। जी हाँ, जो भी Words हैं उस वाक्य में वो क्या हो जाएंगे? ऑब्जेक्ट हो जाएंगे। चलिए इसका एग्जाम्पल का मतलब हम लोग English में देख लेते हैं। आई गो टू स्कूल। यहाँ पे सब्जेक्ट कौन हो गया? किसके बारे में बात हो रही है? मेरे बारे में बात हो रही है, मैं। तो आई गो टू स्कूल। अब गो तो ऐसे ही था, वर्ब वन था ही, और टू स्कूल क्या हो गया? ऑब्जेक्ट हो गया। अब जरूरी थोड़ी है कि आप हमेशा स्कूल ही जाएं, हो सकता है आप मार्केट जाएं। तो I go to market, I go to mall, I go to office, I go to home. Clear है? मैं स्कूल जाता हूं, subject plus V one plus object, I go to school. ये हो गया सिंपल प्रेजेंट यहाँ पर, यानी कि पहला Structure हमारा ओवर। चलिए देखते हैं अब दूसरा Structure. दूसरा Structure क्या है देख लेते हैं। दूसरे Structure का नाम है सिंपल पास्ट। नाम क्या है? Simple past. एग्जाम्पल देखिए, मैंने खाया, मैंने खाया। Structure क्या होगा? Subject plus V two. V two मतलब वर्ब टू। क्लियर? सब्जेक्ट कौन है? मैंने खाया, तो कौन है? मैं हूँ सब्जेक्ट। मैंने खाया, मेरी बात हो रही है, मैंने खाया, मैं हूँ सब्जेक्ट। और किया क्या? खाया, वर्ब मतलब ईट। लेकिन यहाँ पे लगा क्या हुआ है? We to, तो क्या हो जाएगा? आई एट। मैंने खाया, आई एट, मैंने खाया, आई एट। क्लियर है? अब बड़े वाक्य होंगे तो क्या करेंगे? बिल्कुल सब्जेक्ट वही रह जाएगा, ऑब्जेक्ट वही रह जाएगा और उसमें साथ में ऐड हो जाएगा we to वही रह जाएगा, उसके साथ ऐड हो जाएगा ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट वही रहेगा, we to वैसे का वैसे रहेगा, ऐड क्या होगा? ऐड होगा ऑब्जेक्ट। मैं आम खाया, मैंने आम खाया या मैं आम खाया, मैंने आम खाया, आई एट अ मैंगो। अब आप आइसक्रीम खाइए तो आई एट अ आइसक्रीम। आप बनाना खाइए, आई एट अ बनाना। आप एप्पल खाइए, I ate an apple. Clear है? Subject plus verb two plus object. यहाँ पे होता है दूसरा Structure ओवर, सिंपल पास्ट जिसका नाम था। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं तीसरा Structure. सिंपल फ्यूचर इसका नाम है। क्या नाम है? सिंपल फ्यूचर। वाक्य ले लेते हैं, मैं खाऊँगा, मैं खाऊँगा। यहाँ पे Structure क्या हो जाएगा? Subject plus will, W I double L. जहाँ पे भी सिंपल फ्यूचर के वाक्य होंगे विल वहाँ पे होगा। क्लियर है? बिल्कुल clear. Subject plus will plus V one, यानी कि verb one. Subject plus will plus verb one. मैं खाऊँगा, सब्जेक्ट कौन है? मैं, मतलब आई। लगना है विल, लग गया। I will eat, क्या कर रहे हैं? खा रहे हैं। I will eat, मैं खाऊँगा। I will eat, मैं खाऊँगा। I will eat. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब मैं खाऊँगा, मैं आम खा सकता हूँ ना, तो मैं आम खाऊँगा। वाक्य क्या हुआ? बड़ा हुआ। मैं आम खाऊँगा।
Structure क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट वहीं का वहीं रहेगा, विल वहीं का वहीं रहेगा, वर्ब वन भी वहीं का वहीं रहेगा, लेकिन जो बचे कुचे हैं वो क्या हो जाएंगे? ऑब्जेक्ट। मैं आम खाऊंगा, I will eat a mango. Apple खा लीजिए, एन एप्पल। आइसक्रीम खा लीजिए, ice cream, I will eat ice cream. मैं आम खाऊंगा, I will eat a mango. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं चौथा Structure. चौथे Structure का नाम है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। चौथे Structure का नाम है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। वाक्य ले लेते हैं, मैं जा रहा हूं। मैं जा रहा हूं कैसे करेंगे? Structure देखिए, Structure क्या है? सब्जेक्ट के साथ लगेगा इज, एम, आर, ये तीनों में से कोई एक लगेगा, साथ में हो जाएगा वर्ब फोर, we four, ठीक है, इज, एम, आर, ठीक है। वाक्य क्या बन जाएगा? I am going, मैं जा रहा हूं। I am going, मैं जा रहा हूं। I am going. बढ़ते हैं आगे और देखते हैं थोड़ा बड़ा वाक्य। मैं स्कूल जा रहा हूं। सब्जेक्ट वहीं का वहीं, is, am, are, verb four और बाकी बचे कुचे object. I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूं। I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूं। I am going to school. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं पांचवा। पांचवे का नाम है पास्ट कॉन्टिन्यूअस। पास्ट कॉन्टिन्यूअस, मैं जा रहा था। Structure क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट प्लस या तो वॉज या तो वर, साथ में वी फोर यानी कि वर्ब फोर। मैं जा रहा था, I was going, मैं जा रहा था, I was going. Clear है? चलिए बड़ा वाक्य होगा तो क्या करेंगे? मैं स्कूल जा रहा था, सब्जेक्ट वहीं का वहीं, वॉज लगेगा, वर लगे या तो वर लगेगा, वर्ब फोर वहीं पे, साथ में बचे कुचे जो भी शब्द है वो क्या होंगे? ऑब्जेक्ट। मैं स्कूल जा रहा था, I was going to school, मैं स्कूल जा रहा था, I was going to school. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे।
अगला है सिक्स नंबर Structure, जान लेते हैं क्या है नाम। नाम है फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस। वाक्य ले लेते हैं, मैं खा रहा हूंगा, मैं खा रहा हूंगा। कैसे करेंगे? Structure देखिए, सब्जेक्ट रहेगा, will be लग जाएगा, will be, will be लग जाएगा और होगा वी फोर। मैं खा रहा हूंगा, I will be eating, मैं खा रहा हूंगा, I will be eating. चलिए बढ़ते हैं, मैं आम खा रहा हूंगा, बड़ा वाक्य आ गया, मैं आम खा रहा हूंगा, तो क्या हो जाएगा? Structure, सब्जेक्ट रहेगा, will be रहेगा, वर्ब फोर भी रहेगा, साथ ही साथ जो बचेगा वो क्या हो जाएगा? ऑब्जेक्ट हो जाएगा। मैं आम खा रहा हूंगा, I will be eating a mango, मैं आम खा रहा हूंगा, I will be eating a mango. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे, सातवां Structure देख लेते हैं। नाम है सातवें Structure का present perfect. नाम क्या है? Present perfect. चलिए वाक्य लेते हैं, मैं खा चुका हूं, मैं खा चुका हूं। क्या हो जाएगा Structure? सब्जेक्ट प्लस या तो हैज लगेगा या तो हैव लगेगा, दोनों नहीं लगेगा, एक ही लगेगा, है ना। या तो हैज लगेगा या तो हैव लगेगा और साथ में लगेगा वी थ्री यानी कि वर्ब थ्री। मैं खा चुका हूं, I have eaten, मैं खा चुका हूं, I have eaten. थोड़ा बड़ा वाक्य लें, मैं लंच खा चुका हूं, मतलब दोपहर का खाना, मैं लंच खा चुका हूं। क्या हो जाएगा Structure? सब्जेक्ट रहेगा, हैज नहीं तो हैव होगा ही होगा, साथ ही साथ वर्ब थ्री और बचे कुछ शब्द क्या बन जाएंगे? ऑब्जेक्ट बन जाएंगे। I have eaten my lunch, I have eaten my lunch. खाया तो है, क्या खाया है? लंच खाया है ना भाई, बड़ा वाक्य है हमारे पास, हमने लंच खाया है, दोपहर का खाना खाया है। मैं लंच खा चुका हूँ, I have eaten my lunch. Clear? चलिए बढ़े आगे, देखते हैं आठवां Structure. नाम है आठवां Structure का पास्ट परफेक्ट। नाम क्या है? Past perfect. वाक्य ले लेते हैं, मैं खा चुका था, मैं खा चुका था। Structure क्या हो जाएगा? Subject plus had plus V three यानी कि वर्ब थ्री। मैं खा चुका था, I had eaten, मैं खा चुका था, I had eaten. चलिए बड़ा वाक्य लेते हैं, मैं लंच खा चुका था। तो क्या हो जाएगा Structure? सब्जेक्ट वहीं का वहीं, हैड वहीं का वहीं, वर्ब थ्री लगेगा ही लगेगा, साथ ही साथ बचे कुछ शब्द क्या बन जाएंगे? बोलिए, object. I had eaten my lunch, मैं लंच खा चुका था। I had eaten my lunch, मैं लंच खा चुका था। I had eaten my lunch. Clear है? चलिए बढ़े आगे, नौवां नंबर देख लेते हैं क्या है Structure. नाम है फ्यूचर परफेक्ट। नाम क्या है? Future perfect. मैं खा चुका हूंगा। वाक्य देखिए, मैं खा चुका हूंगा। Structure क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट प्लस will have लगेगा, बिल्कुल लगेगा will have plus V three यानी कि वर्ब का तीसरा form. I will have eaten, क्या हो जाएगा? I will have eaten, मैं खा चुका हूंगा। I will have eaten. थोड़ा बड़ा वाक्य ले लेते हैं, मैं लंच खा चुका हूंगा। सब्जेक्ट वहीं का वहीं, will have तो पक्का लगेगा, साथ में वर्ब थ्री होगा और बचे कुचे वाक्य, वाक्य, बचे कुचे वाक्य में जो शब्द हैं वो क्या बन जाएंगे? ऑब्जेक्ट। मैं लंच खा चुका हूंगा। I will have eaten my lunch, मैं लंच खा चुका हूंगा। I will have eaten my lunch. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे, दसवां नंबर देख लेते हैं। दसवां नंबर है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। नाम है Structure का present perfect continuous. मैं खाता आ रहा हूं। क्या कर रहा हूं? मैं खाता आ रहा हूं। Structure देख जान, जान लीजिए, सब्जेक्ट प्लस have नहीं तो हैज बीन, मतलब हैज लगा तो हैज बीन, have लगा तो have been, साथ में लगेगा we four यानी कि वर्ब फोर, और बचे कुचे जो शब्द हैं वो क्या हो जाएंगे? Object. I have been eating, I have been eating. चलिए बढ़ते हैं आगे और ग्यारहवां Structure देख लेते हैं। ग्यारहवां Structure क्या है? मैं खाता आ रहा था। नाम सबसे पहले जान लीजिए ग्यारहवां Structure का, ये है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। क्या है? Past perfect continuous. मैं खाता आ रहा था। Structure जान लीजिए, सब्जेक्ट होगा, हैड बीन लगेगा, we four यानी कि वर्ब फोर, और बचे कुचे जो भी शब्द हैं वो होंगे ऑब्जेक्ट। मैं खाता आ रहा था, I had been eating, मैं खाता रहा था। I had been eating. Clear है? तो ये थे 11 स्ट्रक्चर्स जो आपको आने ही चाहिए अगर आप सीरियस हैं अंग्रेजी बोलने को लेकर के। और ये 11 स्ट्रक्चर्स आपको आ गए तो आधी आपकी जो यात्रा है अंग्रेजी बोलने के सफ़र की वो कंप्लीट हो जाती है। तो आज की इस क्लास को बिल्कुल सेव करके डाउनलोड करके रख लीजिए, ये बड़े काम आने वाली है, क्योंकि जितने भी वाक्य हैं उनको ट्रांसलेट होने का कुछ तो आधार चाहिए, तो यही है वो आधार, यही अनुवाद करने के लिए जो आधार चाहिए होता है ना आपको, यही है वो आधार। इसके बाद देखती हूँ कैसे नहीं आप अंग्रेजी बोलते हैं, बिल्कुल बोल पाएंगे। करना क्या है, practice करिए, इस क्लास को बार-बार देखिए और practice करिए, लिख के practice करिए, नोट्स बना लीजिए बिल्कुल, है ना। सो यस, ये थे 11 structure आज के। उम्मीद है आपको क्लास पसंद आई है। क्लास पसंद आई है तो कमेंट करके मुझे बताइए कि मैम ऐसे क्लासेस की और practice करा दो ताकि अलग-अलग सब्जेक्ट और अलग-अलग ऑब्जेक्ट को लेकर के practice हो सकती है इसकी। आप खुद भी कर सकते हैं। कमेंट करके मुझे बताइए क्लास कैसी लगी, पसंद आई है लाइक करिए सबसे पहले। क्लास तो वाकई पसंद आई है आज की, है ना, तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, उन सब तक पहुंचा दीजिए जो वाकई अंग्रेजी बोलना चाहते हैं। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.